Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Pakistan के मशहूर पत्रकार सोहेब चौधरी को, उनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी हिंदुस्तानी शेरनी और सुप्रीम कोर्ट की सीनियर वकील नाज़िया इलाही खान जी। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और दमदार होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय भारत।
अफगानिस्तान में 1992 में 2 लाख सिख और हिंदू मिलाकर के थे, आज 380 हैं। कहाँ गए बाकी के, कहाँ गए? Pakistan में आजादी के वक्त 23.7% हिंदू और सिख थे, आज 1% है। कहाँ गए, क्या हो गया उनको? आज Pakistan में माहरंग बलोच की बैठ करके अपने लोगों को वापस मांग रही है, उनके कई लोग मर चुके हैं, फेफड़े और कलेजे कहीं और फेंक दिए गए हैं। तो इन हिंदू और सिखों के साथ क्या किया Pakistan के मुसलमानों ने? मैंने कहा था ना कि, अ, हम, अ, सनातन धर्म में ना, अ, भगवान, भगवान कहते हैं कि भगवान से ना डर, ईश्वर से ना डर, अपने कर्मा से डर। तो जो बोएगा वो तो पाएगा। तो जिन्होंने बैन किया था आज उनको मोदी जी शटअप कॉल दे रहे हैं।
हाँ।
तो कर्मा इज एक्चुअली बूमरैंग कि आज भारत, अ, अपने गोल्डन ईरा में चल रहा है।
ठीक है।
भारत जो कभी एक खंडर हुआ कर, हुआ करता था, और आज भारत वाकई में एक महल बन चुका है, एक खूबसूरत महल, जिसके सिविलाइजेशन को, जिसकी संस, जिसके संस्कार को, जिसकी सभ्यता को अरब जैसा देश भी फॉलो कर रहा है। और आप खुद अबू धाबी से होकर के आए हैं।
दूसरी चीज, एक साइड पे इंडिया, इंडिया के जो मतलब, अ, एनालिस्ट हैं वो ये बात करते नजर आ रहे हैं यूएस के हवाले से, एक साइड पे हम ये देखते हैं कि चाइना बाकायदा प्रेज करता, तारीफ करता नजर आ रहा है इंडियन टेक्नोलॉजी की, अग्नि फाइव की खबरों के मुताबिक। क्या समझती हैं चाइना के साथ भी, मतलब चाइना भी किसी साजिश का हिस्सा बन गया है या चाइना भी इंडिया के हाथों बिक गया है? <laughs> क्या कहना चाहेगी इसके ऊपर? या चा, या चाइना की मीडिया या चाइना को भी मोदी ने, मोदी जी ने खरीद लिया है?
मुझे समझ नहीं आता है। मैं पूछना चाहती हूँ कि जिस एपीजे अब्दुल कलाम को भारत का हिंदू मिसाइल मैन कहकर अपने सर मत्थे बिठाता है, उसी एपीजे अब्दुल कलाम के जनाजे की नमाज में चंद मुसलमान क्यों खड़े थे? और उसी वक्त उसी लम्हे याकूब मेमन के जनाजे की नमाज में, एक आतंकी के जनाजे की नमाज में ठेलम ठेल और मुसलमानों के नमाज, मुसलमानों का सैलाब क्यों आप आन पड़ा था? मैं पूछना चाहती हूँ तमाम मुसलमानों से कि उसामा बिन लादेन के मरने के बाद अब्दुल्ला और मुफ्ती के होते हुए भी कश्मीर में उसामा बिन लादेन जैसे आतंकी के जनाजे की नमाज क्यों पढ़?
के आज नाजिया इलाही खान हमारे साथ मौजूद हैं और सभी लोग जानते हैं कि जब नाजिया जी मौजूद होती हैं तो कुछ ना कुछ हट के टॉपिक को डिस्कस किया जाता है, कुछ उन चीजों को डिस्कस किया जाता है जो शायद आम किसी के साथ मतलब किसी और इंसान के साथ डिस्कस करना मुश्किल होता है, उस टॉपिक पे बात करना बड़ा मुश्किल होता है। सबसे मेन चीज तो इस्लामोफोबिया के हवाले से हम बात करेंगे। यूनाइटेड नेशन में इस्लामोफोबिया के हवाले से बिल फॉरवर्ड किया गया और पहली बार शायद ऐसा हुआ कि इंडिया ने इस बिल के ऊपर वोट ही करने से इनकार कर दिया। उसकी रीजन क्या है? इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव जो वहां पे मौजूद थी उन्होंने बाकायदा एक स्टेटमेंट दी। उन्होंने बोला किसी एक मजहब नहीं, अगर हिंदुइज्म की बात करें, बुद्धिज्म की बात करें, सिखिज्म की बात करें, सभी मजहब को हमें देखने की जरूरत होगी। इस्लामोफोबिया के साथ साथ जितने भी मजहब हैं अगर डिस्कस करना है तो सभी को डिस्कस किया जाए। लेकिन एक और चीज जो हमने नोट की है, शट अप यूएस, ये प्रॉपर स्टेटमेंट मेरी तरफ से नहीं है, ये स्टेटमेंट है इंडिया के जूरिस्ट की तरफ से, इंडियन एनालिस्ट की तरफ से, सीएए बिल के हवाले से। और बहुत बड़ी बात तो है, साथ ही साथ हैरान करने वाली बात भी है, क्योंकि इंडिया और यूएस बिजनेस पार्टनर है, बहुत बड़ी लेवल पे वो बिजनेस आपस में ट्रेड करते हैं। फिर भी जहां पे इंडिया की अपनी बात आती है, इंडिया की सिक्योरिटी की बात हो या उनके कंट्री की बात हो, वहां पे यूएस हो या मालदीव हो, वो फर्क नहीं रखते, वो बिल्कुल उसी तरीके से जवाब देते हैं। और सेकेंडली एक और चीज, चाइना बाकायदा तौर पे तारीफ करता नजर आ रहा है। चाइना भी क्या किसी साजिश का हिस्सा बन गया है कि जो इंडिया की तारीफ करता नजर आ रहा है? इस चीज पर भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाजिया जी, कैसी हैं आप?
नमस्कार, जय जय श्री राम, वालेकुम अस्सलाम। शोएब, कैसे हैं आप?
नाजिया जी मैं भी बेहतरीन, मैं भी बढ़िया। एक तो आपके हवाले से भी आज हम मतलब इस टॉपिक में, इस वीडियो में बात करेंगे अगर टाइम बचा, कि इतनी एनर्जी कहाँ से आती है। आप एक दिन में मतलब अपना अदालत को, कोर्ट को भी देखती हैं, फिर अपने पार्टी के जो काम है वो भी देखती हैं, और भी इतनी मतलब मेन स्ट्रीम मीडिया, यूट्यूब और बहुत से चैनल्स पे इंटरव्यू करती हैं, कहाँ से इतनी एनर्जी आती है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बताइएगा, सुपर पावर अमेरिका और शट अप अमेरिका, इसमें ये मतलब क्या आप कहना चाहेंगी? <laughs> इंडिया की तरफ से ये स्टेटमेंट।
देखिए शोएब, भारत देखिए देखिए शोएब, भारत जो है ना इतना पावरफुल हो चुका है अपने हर तरीके से, इकोनॉमिक के तरीके से, डिफेंस के तरीके से, जीडीपी के तरीके से। और भारत के भारत को लीड करने वाला व्यक्ति वो खुद इतना पावरफुल है कि वो आंखों में आंखें डाल करके अपने भारत के मुद्दों पर किसी को इंटरफेयर करने मना कर सकता है। अब यूएस ने जब सीएए को लेकर के कोई टिप्पणी की है तो पहले उनको डेटाज उठा करके देखना चाहिए था। उन्नीस सौ इक्यानवे की बात मैं बता रही हूं कि बांग्लादेश में बाईस परसेंट हिंदू थे।
आज कितने परसेंट है? 3.9 परसेंट। कहाँ गए ये हिंदू और सिख? क्या कर दिया गया इनके साथ? क्या मार डाला गया? क्या इनका कन्वर्शन कराया गया? और कन्वर्शन कोई भी धर्म, आज मुझसे अगर कोई कराएगा तो वो जोर जबरदस्ती कराएगा, तुमसे अगर कोई कराएगा तो जोर जबरदस्ती कराएगा। तो इसका मतलब है कि बांग्लादेश के 22 परसेंट हिंदुओं का कन्वर्शन जोर जबरदस्ती और सलवार की तलवार की नोक पर कराया गया है। अफगानिस्तान में 1992 में दो लाख सिख और हिंदू मिलाकर के थे, आज 380 हैं। कहाँ गए बाकी के? कहाँ गए? Pakistan में आजादी के वक्त 23.7 परसेंट हिंदू और सिख थे, आज वन परसेंट है। कहाँ गए? क्या हो गया उनको? आज Pakistan में महरंग बलोच की बैठ करके अपने लोगों को वापस मांग रही है, उनके कई लोग मर चुके हैं, फेफड़े और कलेजे कहीं और फेंक दिए गए हैं। तो इन हिंदू और सिखों के साथ क्या किया Pakistan के मुसलमानों ने, क्या किया? तो ये जानना बहुत जरूरी था। और मुझे लगता है कि मेरा भारत इतना पावरफुल है और मेरे भारत को लीड करने वाला मेरे भारत का नेता और सबसे बड़ा नेता और इस इस पूरे युग का और इस पूरी दुनिया का की सबसे बड़ी पार्टी का नेता नरेंद्र मोदी आंखों में आंखें डाल करके अगर शटअप कॉल दिया है तो बिल्कुल सही काम हुआ है और हमारा और हमारी छाती गर्व से चौड़ी हो रही।
नाजिया जी, एक चीज जो मुझे अभी आपकी इस बात से मैं हैरान हुआ हूँ, हमें जब Pakistan में हम किसी से पूछते थे कि भाई Pakistan में पार्टीशन जब हुई 1947 तो उस टाइम पे ऑलमोस्ट जो हमें बताया जाता है 18 परसेंट, नाइनटीन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट के राउंड अबाउट हिंदू थे। एक मैं एक जो चीज मैं कहना चाह रहा हूँ, ट्वेंटी फाइव थर्टी जितने भी थे, लेकिन हमें जो एटीन परसेंट बताया जाता है, तो मैं अगर मैं किसी से पूछता हूँ कि भाई वो कहाँ गए, तो आपने जो बात किया उसमें और जो जवाब हमें मिलता उसमें बड़ा फर्क नजर आया। मतलब उसमें यह बताया जाता है कि भाई कॉमन सेंस वाली बात है कि जब 1971 में Pakistan डिवाइड हुआ, बांग्लादेश अलहदा हुआ, तो बड़ी तादाद में हिंदू कम्युनिटी बांग्लादेश चली गई। लेकिन आप कह रही हैं कि बांग्लादेश में भी हिंदुओं की जो अगर परसेंटेज वाइज बात करें तो आबादी बिल्कुल कम हो गई, मतलब 22 या इतने परसेंट से वो डायरेक्ट थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट पे आ
हाँ, 22 परसेंट नाइनटीन नाइनटी वन का डेटा कह रहा है, उन्नीस सौ इक्यानवे का बांग्लादेश का डेटा कह रहा है, जो आप भी गूगल में सर्च कर सकते हैं कि 22 परसेंट हिंदू थे, जिसमें से 3 परसेंट फोर परसेंट उसी 22 परसेंट में 3 परसेंट फोर परसेंट सिख भी थे। और आज 2024 की बात मैं बता रही हूँ कि 3.9 परसेंट हिंदूज है,
तो मतलब
जिनका कन्वर्जन कराया गया, जिनको मार डाला गया। तो Pakistan झूठ का जो एक ये है ना, अफवाह वो अपने हर बच्चों को और अपनी हर पीढ़ी को सुनाया है और बांग्लादेश भी ऐसे ही सुनाता होगा, अफगानिस्तान भी ऐसे ही सुनाता होगा।
और इस पे मुझे इस पे मुझे थोड़ा फैक्ट भी लगता था, मतलब मैं अपनी बात करता हूँ और देखने वाले मुझे करेक्ट कर सकते हैं, मैं ओपनली बात मानता हूँ। मतलब मुझे ऐसा लगता था हाँ यार मैं भी ऐसा हो कि क्योंकि बांग्लादेश का बॉर्डर बिल्कुल इंडिया के साथ लगता है तो ज्यादा जो हिंदू कम्युनिटी है वो वहां पे रहती हो, तो पार्टीशन टाइम वो जब 1971 में Pakistan और बांग्लादेश मतलब Pakistan के दो हिस्से हुए तो उस टाइम पे शायद हिंदू कम्युनिटी उधर चली गई हो। ये मैं जानता था कि डेफिनेटली यहाँ पे हिंदू कम्युनिटी मतलब यह है कि मजहब चेंज और ये चीजें हैं, लेकिन मैं सोचा कि शायद पांच परसेंट दस परसेंट वहां पे चली गई हो जिसकी वजह से इतना इतना ग्राफ नीचे आया आबादी के हवाले से। खैर, और अफगानिस्तान ने के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्होंने भी कल स्टेटमेंट दी, उन्होंने बोला कि भाई यहाँ पे सभी मजहब के लोग।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह सोहेब चौधरी के सवाल और नाज़िया इलाही खान के बुलंद आवाज में दिए गए जवाब आपको काफी पसंद आए होंगे। और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी ने अपने बेबाक अंदाज में Pakistan से लेके मजहब के ठेकेदारों को जम के धोया। और आशा करता हूं कि वीडियो में आपको बहुत सारी जानकारी मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी दमदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।